हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, आप सबों का स्वागत है RR Ki Pathshala में। तो चलिए हम आज आप लोग को बताने वाले हैं जो कि क्लास टेंथ का म्यूजिक का जो एग्जाम हुआ है ऑब्जेक्टिव टाइप। तो चलिए हम इसमें आप लोग को बताने वाले हैं कि कैसे आप लोग इसको मिलान कर पाएंगे, जो कि हम आप लोग को शुरू से अंत तक बताने वाले हैं कि कौन सा कौन सा ऑप्शन सही है। तो आप लोग जरूर से जरूर वीडियो को अंत तक देखिएगा और पूरा मिलान कर लीजिएगा ताकि आप लोग को पता चल पाए कि हम लोग दस में से कितना क्वेश्चन को राइट किए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आप लोग को बता दें, ये साइंस आप लोग को दिख रहा होगा, संगीत का जो कि देख पा रहे होंगे आप लोग एमसीक्यू टाइप है, मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो चलिए सबसे पहले हम आप लोग को बता दें कि कौन सा कौन सा इसमें ऑप्शन सही है। तो चलिए सबसे पहले हम पहला क्वेश्चन को ओपन करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इस जगह आप लोग को दिख रहा होगा संगीत की उत्पत्ति निम्न में से किस वेद से मानी जाती है। तो सबसे पहले हम आप लोग को बता दें ये ऋग्वेद से ही मतलब इसकी उत्पत्ति हो चुकी थी संगीत का। तो आप लोग इसको ऑप्शन नंबर एक टिक कीजिएगा, जो कि पहला नंबर आप लोग को दिख रहा होगा। उसके बाद दूसरा नंबर है राग के सबसे महत्वपूर्ण स्वर को क्या कहते हैं। राग जो है, राग से राग के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न को क्या कहते हैं, तो वादी कहा जाता है, जो कि आप लोग को दिख रहा होगा सामने। अब चलिए सबसे पहले हम आप लोग को तीसरा क्वेश्चन बता दें, जो कि तीसरा क्वेश्चन है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे आप लोग को सामने दिख रहा होगा, जैसे कि तीन ताल में कितनी ताली होती है। तीन ताल में जो है कितनी ताली होती है, तो तीन ताली होता है। इसमें जो आप लोग को दिख रहा होगा चौथा मारा हुआ वो गलत टिक किया है, तो तीन ताली में जो है तीसरा हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे दूसरा नंबर आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसमें जैसे कि आप देख पा रहे होंगे चौथा नंबर दिया हुआ है इसमें कि स्वरों के बढ़ते क्रम को क्या कहते हैं, तो स्वरों के जो बढ़ते क्रम है उसको आरोह कहते हैं। आरोह मतलब चार का ये नंबर। अब पांचवा नंबर चलिए हम आप लोग को बता दें, जैसे कि आप देख पा रहे हैं निम्न में से कौन सा प्रातः काल में, प्रातः काल में गाया जाने वाला राग है। तो प्रातः काल में जो है तीन चार है, मतलब ऐसे जो कि भैरव, भैरव, भैरवी ऐसे और भी है जो कि, लेकिन इसमें ऑप्शन में एक ही दिया गया है जो कि भैरव, तो ये भैरव हो जाएगा आपका सही आंसर। तो इस तरह से आप लोग पांच को मिला चुके हैं। चलिए अब छठा नंबर क्वेश्चन को हम बताते हैं आप लोग को। तो छठा नंबर क्वेश्चन है जो कि सात स्वरों के समूह को क्या कहते हैं, तो सप्तक कहा जाता है इसको। सात जो सात स्वरों के समूह को क्या कहते हैं, तो सप्तक। अब देखिए सप्तक ये आप लोग देख पा रहे होंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स का ये नंबर हो जाएगा। अब सातवां नंबर देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे संगीत में एक समान गति, एक समान गति को क्या कहते हैं, तो इसमें देखिए ताल मारा गया लेकिन ये गलत है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे लय, इसमें लय हो जाएगा इसमें सही। अब देखिए सातवां हो गया, अब आठवां चलिए आप लोग को हम अच्छी तरह से बताते हैं, तो आप लोग शुरू से अंत तक इसको मिला लीजिए।
अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आप लोग को दिख रहा होगा आठवां नंबर क्वेश्चन, जो कि तानपुरा, तानपुरा में कितने, जैसे कि तानपुरा में कितने तार होते हैं, तो आप लोग को पता होना चाहिए तानपुरा में ता, चार ताल, जैसे कि चार तार होते हैं, तार कितना होता है, चार होता है। अब देखिए जैसे कि जैसे कि षडज किस स्वर का पूरा नाम है, तो इस जब प्रथम स्वर, जो प्रथम मतलब स्वर होता है उसी का है, तो सारे गमा पदनी सा जो गाते हैं तो सा जो शुरू में आता है वही है, जो कि ये नंबर हो जाएगा आपका नाइन का एक। अब देखिए दसवां क्वेश्चन है, दसवां नंबर क्वेश्चन, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इस जगह सामने स्क्रीन पर, जो कि दसवां नंबर क्वेश्चन है, तानसेन कौन थे? तो यह एक गायक वा, गायक भी थे और वादक भी थे, लेकिन तानसेन कौन थे? तो आप लोग अधिकतर क्या कीजिएगा, गायक को ही मारिएगा, वादक को नहीं। तो क्योंकि इसमें ऑप्शन भी नहीं दिया हुआ, अगर ये भी दिया हुआ रहता तो इसमें मार सकते थे हम लोग गायक वादक दोनों, लेकिन इसमें गायक मारिएगा, जैसे कि ऑप्शन नंबर ये। तो इस तरह से आप लोग पूरा का पूरा दसों क्वेश्चन सॉल्व कर लिए होंगे उम्मीद करते हैं। और आप लोग कितना टी मतलब कितना आप लोग टिक किए हैं और कितना सही और कितना गलत, तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।